दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं BA second year fourth semester exam 2023। Paper का नाम क्या है? History of Modern World 1453 से 1848 A.D. दोस्तों पेपर कोड क्या है? HIS 203। सभी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों अगर आप सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक दिया गया है ग्रुप में, उसे ज्वाइन करके, ठीक है, ज्वाइन कर लीजिए। उसमें सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए गए हैं, आप लोग पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बाकी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन मैं करा दूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, किसका कथन है नवजागरण की प्रस्तुति मानवतावाद द्वारा हुई है? तो हेज का कथन है नवजागरण की प्रस्तुति मानवतावाद द्वारा हुई है। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, मेडोना ऑफ the chair नामक चित्र किसका है? मेडोना ऑफ the chair नामक चित्र किसका है? राफेल का है। मेडोना ऑफ the chair चित्र किसका है? राफेल का। मैंने क्यों दो तीन बार ये क्वेश्चन पढ़ा है दोस्तों? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। मेडोना ऑफ the chair और ये मोनालिसा भी। मोनालिसा चित्र किसने बनाया? तो मोनालिसा चित्र लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, विश्व प्रसिद्ध सिस्टाइन मेडोना चित्र किसका है? तो राफेल का है दोस्तों। विश्व प्रसिद्ध सिस्टाइन मेडोना चित्र किसका है? राफेल का। दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइएगा, क्या आप लोगों को मैं वन लाइनर क्वेश्चन करा सकता हूँ? ठीक है, जैसे इस तरह से विश्व प्रसिद्ध सिस्टाइन मेडोना चित्र किसका है, तो केवल उत्तर लिखा रहेगा राफेल का, ठीक है। कमेंट करिएगा ज़रूर, मुझे इंतजार रहेगा आपका, ठीक है। प्रश्न नंबर पाँच है दोस्तों, पुनर्जागरण काल का शिखर काल क्या था? पुनर्जागरण काल का शिखर काल 1500 से 1527 ईस्वी तक था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर छः का रहा है, निम्नलिखित में से मानवतावाद का पिता कहा जाता है। मानवतावाद का पिता पेट्रार्क को कहा जाता है, ठीक है। मानवतावाद का पिता किसे कहा जाता है? पेट्रार्क को। प्रश्न नंबर सात कह रहा है दोस्तों, पुनर्जागरण का आरंभ यूरोप में सर्वप्रथम कहाँ से हुआ? पुनर्जागरण का आरंभ यूरोप में सर्वप्रथम कहाँ से हुआ? तो इटली से हुआ था दोस्तों, ठीक है। पुनर्जागरण का आरंभ इटली से हुआ था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न कह रहा है, पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ होता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ये आ भी सकता है। पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो फिर से जागरण या पुनर्जन्म, ठीक है। ये लिखने में भी आएगा, सब्जेक्टिव में भी आ सकता है। पुनर्जागरण शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ठीक है। प्रश्न नंबर नौ है दोस्तों, यह कथन किसका है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है? तो ये कोपरनिकस का कथन है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर दस का रहा है, चौदह सौ तिरपन ईस्वी में तुर्कों द्वारा किस पर विजय पाई गई थी? तो कुस्तुनतुनिया पर। ठीक है, चौदह सौ तिरपन ईस्वी में तुर्कों द्वारा किस पर विजय पाई गई थी? कुस्तुनतुनिया, जिसे बेजेंटाइन साम्राज्य कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह है दोस्तों, यूरोप में आधुनिक युग का आरंभ कब हुआ? यूरोप में आधुनिक युग का आरंभ कब हुआ था? तो चौदह सौ तिरपन ईस्वी में यूरोप में आधुनिक युग का आरंभ हुआ था। प्रश्न नंबर बारह कह रहा है दोस्तों, बुक ऑफ कॉमन प्रेयर के लेखक हैं। तो बुक ऑफ कॉमन प्रेयर के लेखक क्रोमर हैं। दोस्तों एक वीडियो मैं बनाऊंगा जिस पर बुक और उसके ऑथर रहेंगे। ठीक है, बुक और ऑथर, बुक और ऑथर से दोस्तों कम से कम आपके तीन से पाँच प्रश्न आते हैं। ठीक है, तो आपके तीन से पाँच प्रश्न मैं पक्का करवा दूंगा। ठीक है, प्रश्न नंबर तेरह कह रहा है दोस्तों, द लास्ट जजमेंट किसकी कृति है? द लास्ट जजमेंट किसकी कृति है? तो माइकल एंजेलो की द लास्ट जजमेंट कृति है। ठीक है दोस्तों, जो लोग चैनल पर नए आए हैं या नए विजिट किए हैं वो सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि अगले सेमेस्टर में भी, पाँचवें सेमेस्टर में भी आप हमसे जुड़े रहें। ठीक है, प्रश्न नंबर चौदह कह रहा है दोस्तों, थॉमस मूर की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या था? थॉमस मूर की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम यूरोपिया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह है, डिवाइन कॉमेडी का लेखक कौन था? डिवाइन कॉमेडी का लेखक दांते था। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह है दोस्तों, दूरबीन का आविष्कार, दूरबीन का आविष्कार किसने किया? तो दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था दोस्तों। ठीक है, दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो ने किया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह है, समुद्री मार्ग से विश्व परिक्रमा करने वाला प्रथम नागरिक कौन था? समुद्री मार्ग से विश्व परिक्रमा करने वाला प्रथम नागरिक कौन था? तो वह मैगलेन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर अठारह है दोस्तों, दिशा सूचक दिग्दर्शक का निर्माण या आविष्कार कब हुआ था? तो तेरहवीं शताब्दी में दिशा सूचक का आविष्कार हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर उन्नीस कह रहा है, छापे खाने का आविष्कार कब हुआ था? तो छापे खाने का आविष्कार चौदह सौ साठ ईस्वी में हुआ था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, छापे खाने का आविष्कार कब हुआ था? चौदह सौ साठ ईस्वी में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर बीस कह रहा है, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया? सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार रोजर बेकन ने किया था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर इक्कीस है दोस्तों, कुतुबनुमा का आविष्कार किया था। कुतुबनुमा का आविष्कार मार्को पोलो ने किया था। प्रश्न नंबर बाईस है दोस्तों, मैकियावेली कहाँ का निवासी था? मैकियावेली इटली का निवासी था, जिसे फ्लोरेंस नगर के नाम से जानते थे। ठीक है, सॉरी, इटली का निवासी था, फ्लोरेंस नगर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कभी-कभी दोस्तों इटली ना दे करके फ्लोरेंस नगर देता है, ये ध्यान दीजिएगा, इसलिए मैंने इसे लिख दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तेईस है दोस्तों, माइकल एंजेलो कहाँ का रहने वाला था? माइकल एंजेलो फ्लोरेंस का रहने वाला था दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ फ्लोरेंस नगर था ना, वहाँ देखिए यहाँ फ्लोरेंस लिख दिया है। ठीक है, इसी तरह से कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में दे देता है आप लोगों को। प्रश्न नंबर चौबीस है, डिवाइन कॉमेडी किस भाषा में लिखी गई थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डिवाइन कॉमेडी इटालियन भाषा में लिखी गई थी। ठीक है, प्रश्न नंबर पच्चीस है दोस्तों, इन प्रेज ऑफ फाली पुस्तक किसने लिखी है? इन प्रेज ऑफ फाली पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों? तो इरास्मस ने लिखी है इन प्रेज ऑफ फाली पुस्तक। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक कीजिएगा, और ये आपकी जिम्मेदारी है, ये आप शेयर भी करेंगे अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, ठीक है, ताकि वो भी अच्छे नंबर प्राप्त कर सके परीक्षा में। मिलते हैं अगले क्लास में दोस्तों, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।